वर्ष 2012 के प्रसिद्ध गंगनम गीत और इसके कलाकार गंगनम के बारे में तो हम सभी जानती हैं। दक्षिण भारत में शायद ही कोई ऐसा नाम होगा जिसने इतनी प्रसिद्ध पाई हो। आज हम आपको तेलंगाना की एक सुप्रसिद्ध यूट्यूब स्टार gangavva dadi से मिलवाने जा रहे हैं। वह अभी तक गंगनम जितनी प्रसिद्धि तो नहीं पाई है, लेकिन निश्चित रूप से उनके भीतर एक वैसे ही विलक्षण प्रतिभा है। वह प्रतिभा जिसने लाखों लोगों को उनका फैन बनाते हुए उन्हें यूट्यूब का एक सुप्रसिद्ध स्टार बना दिया। तो चलिए शुरू करते हैं। गांव में एक संघर्ष भरा जीवन जीने वाली उनसठ वर्षीय मिलकुरी gangavva का जीवन एक शराबी पति, तीन बच्चों और खेत में मजदूरी के बीच बीता। वह खेतों में कूली के रूप काम किया करती थी और साथ में वैकल्पिक काम के रूप में बीड़ी बनाने का धंधा भी करती थी। gangavva dadi की जिंदगी तब बदल गई जब उन्हें अपनी छिपी प्रतिभा को तलाशने का मौका मिला। दो युवा और तकनीक के जानकार श्रीकांत श्रीराम, gangavva dadi के दामाद, और अनिल गिला ने दादी के गांव मलियाल मंडल में गांव के जीवन पर फिल्म बनाने का फैसला किया। वर्ष 2016 में दादी के दामाद ने फिल्म की शूटिंग गांव में शुरू की और अपनी सास को वीडियो में दिखाया। gangavva dadi कहती थी कि श्री राम ने गांव में पौधों, झाड़ियों और पेड़ों को फिल्माया, लेकिन मुझे लगा कि लड़का अपना समय बर्बाद कर रहा है। मैंने कभी नहीं सोचा था कि यह वीडियो एक दिन मेरी ज़िंदगी बदल देगा, gangavva dadi ने एक साक्षात्कार में मीडिया को बताया। जल्द ही एक मजाकिया और व्यंग्यपूर्ण तरीके से गांव के जीवन को चित्रित करने वाला यह वीडियो यूट्यूब पर बहुत लोकप्रिय हो गया और gangavva dadi इस शो का लोकप्रिय चेहरा बन गई। उनकी लोकप्रियता को विभिन्न टीवी शो और फिल्मों के प्रस्ताव मिले और उन्होंने तेलंगाना राज्य में अपने गांव से शहरों की यात्रा शुरू की। किसी भी औपचारिक शिक्षा के बिना gangavva dadi की विशिष्ट तेलुगु उच्चारण ने उन्हें तेलुगु सिनेमा में लोकप्रिय बना दिया। अपनी यूट्यूब श्रृंखला की सफलता के बाद gangavva dadi ने अब एक अभिनेत्री के रूप में काम करना शुरू कर दिया है। वह मल्लेश्वरम और आईस्मार्ट शंकर जैसी तेलुगु फिल्मों में भी अपने अभिनय का जादू दिखा चुकी है। उन्हें तेलंगाना के राज्यपाल तमिलिसाई साउंडराजन से भी वुमन अचीवर पुरस्कार मिला है। सितंबर 2020 तक gangavva dadi के YouTube show my village show के 1.65 मिलियन फॉलोअर्स है और उनके इंस्टाग्राम अकाउंट में अड़तालीस हज़ार फॉलोअर्स हैं। gangavva dadi ने अपनी प्रतिभा से सबको लोहा मनवाया है। उन्होंने साबित कर दिखाया है कि सफलता प्राप्त करने के लिए औपचारिक शिक्षा की कोई ज़रूरत नहीं, बल्कि लक्ष्य के लिए दृढ़ इच्छा शक्ति की ज़रूरत होती है। तो दोस्तों, आपको ये स्टोरी कैसे लगी हमें लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइए। आपके सुझाव हमारे लिए मार्गदर्शक बनते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई कहानी के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।